मेरे चैनल में आप सबका फिर से स्वागत है। और क्रिसमस आने वाला है तो बच्चों के लिए हम क्रिसमस के लिए डोनट्स बनाएँगे और ये डोनट्स बहुत ही अच्छे बनेंगे और सब बच्चों को बहुत ही पसंद आएँगे। और ये डोनट्स की बहुत ही easyrecipe है तो आप सब इसको ज़रूर ट्राई करें। बच्चों को ये डोनट्स बहुत ही पसंद आएँगे। डोनट्स की रेसिपी के लिए यहाँ पर एक बर्तन लिया है और इसके अंदर आधा कप गुनगुना पानी डालेंगे। पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इससे ईस्ट एक्टिवेट नहीं होगा। और अब इसके अंदर सबसे पहले आधा चम्मच शक्कर डालेंगे और शक्कर को थोड़ा सा घोल लेंगे। और पानी यहाँ पर गुनगुना ही यूज़ करना है, ज़्यादा गर्म पानी यूज़ नहीं करना। तो शक्कर यहाँ पर घोलने के बाद इसमें यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून ईस्ट डाला है। ये ईस्ट बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। इससे डोनट्स और पिज़्ज़ा का डो तैयार होता है। और यहाँ पर ईस्ट की जगह बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का यूज़ करके भी हम बना सकते हैं। और यहाँ पर ईस्ट को 15 मिनट एक्टिवेट होने के लिए ढक्कन लगा कर रख दिया था। 15 मिनट के बाद में इसमें इस तरह से बबल्स आ जाएँगे। तो यहाँ पर ईस्ट अच्छी तरह से एक्टिवेट हो गया है। और अगर यहाँ पर बबल्स नहीं आते हैं तो यहाँ पर ईस्ट ख़राब हो गया है। तो यहाँ पर डोनट्स का डो तैयार नहीं करेंगे। तो ईस्ट यहाँ पर अच्छे से एक्टिवेट होने के बाद में यहाँ पर मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। आप यहाँ पर आधा मैदा और आधा गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। और इसमें यहाँ पर मैंने आधा कप चीनी डाली है, पिसी हुई चीनी ली है यहाँ पर। और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना मीठा आपको पसंद है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप मैदे के अंदर आधा कप पिसी हुई चीनी डाली है। और अब इसका बिल्कुल सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। थोड़ा सा दूध डालकर आटा तैयार करेंगे। आप यहाँ पर दूध की जगह गुनगुना पानी डालकर भी आटा तैयार कर सकते हैं। और अब इसके अंदर आधा चम्मच बटर डालेंगे। बटर डालकर आटा अच्छे से नीड करके 10 मिनट के लिए रखेंगे। तो इस बटर को इस आटे के अंदर मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पर इस डो को थोड़ा सा अच्छे से नीड करना है, जिससे इसका डो बहुत अच्छे से तैयार हो। और इसको आधा घंटा के लिए फर्मेट होने के लिए रख देंगे, जिससे डोनट्स बहुत अच्छे बनेंगे। तो आधा घंटा के बाद में आटा यहाँ पर अच्छे से फूल कर फर्मेट हो गया है। तो अब इसको हाथ से एक बार अच्छे से मसल लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा घी या तेल लगाकर या फिर सूखा आटा लगाकर इस आटे को अच्छे से मसल कर डोनट बनाने के लिए तैयार करेंगे। आटा यहाँ पर अच्छे से तैयार हो जाएगा। उसके बाद में इसके छोटे-छोटे दो पोर्शन कर लिए हैं और इसके बाद में थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसकी एक बड़ी रोटी बेल लेंगे। और आप चाहो तो यहाँ पर छोटे छोटे आटे के लोई बनाकर भी डोनट्स बना सकते हैं। तो इस तरह इसकी थोड़ी सी मोटी रोटी बना लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक ढक्कन लिया है। आप यहाँ पर गिलास से भी ये डोनट्स काट सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। तो इस तरह से सारे डोनट्स एक बराबर कट जाएँगे। तो यहाँ पर सारे डोनट्स को काट लिया है और अब एक छोटे ढक्कन से इसमें बीच में से कट लगाएँगे। इससे बीच में से सर्कल करने के बाद में इस आटे को निकाल देंगे। तो यहाँ पर डोनट्स की शेप अच्छे से तैयार हो जाएगी। और आपके पास डोनट कटर है तो आप उससे भी बना सकते हैं। इससे भी बिल्कुल अच्छे से डोनट्स बन जाएँगे। तो यहाँ पर बीज का आटा भी निकाल दिया है। तो यहाँ पर सारे डोनट्स बनाकर इनको 10 मिनट के लिए रख देंगे। और एक कढ़ाई के अंदर यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है। तेल अच्छा सा गर्म होने के बाद में इसके अंदर डोनट्स फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से ये तीन से चार मिनट में एक डोनट्स अच्छे से फ्राई होकर तैयार हो जाएगा और एकदम फुला फुला डोनट्स बिल्कुल बाज़ार के जैसा बहुत ही अच्छा डोनट्स बना है। तो सारे डोनट्स यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे और गैस की फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखना है। सारे डोनट्स यहाँ पर फ्राई करके तैयार कर लिए हैं और यहाँ पर डार्क कंपाउंड को एक कटोरी के अंदर अच्छे से मेल्ट कर लिया है और इसके अंदर डोनट्स डालकर इस तरह से डिप करेंगे जिससे ये डोनट्स दिखने में अच्छे दिखे और बच्चों को ये पसंद आए। तो सारे डोनट्स को इस तरह से डिप करके और इनकी आइसिंग कर लेंगे और आप यहाँ पर चाहो तो वाइट चॉकलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे डोनट्स को डिप करके तैयार कर लिया है और बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं डोनट्स दिखने में। और अब इनके ऊपर थोड़े से स्प्रिंकल्स लगा देंगे। आपके पास स्प्रिंकल्स नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पिसी हुई चीनी का पाउडर भी लगा सकते हैं या फिर मार्केट में जेम्स मिलती है उनसे भी डेकोरेट करके बहुत ही अच्छे डोनट्स तैयार कर सकते हैं। तो सभी डोनट्स के ऊपर इस तरह से स्प्रिंकल्स लगा दिए हैं जो दिखने में बहुत ही सुंदर दिखते हैं। और सारे डोनट्स को इस तरह से सजा दिया है और ऊपर से यहाँ पर थोड़ी सी जेम्स लगाकर भी इनको थोड़ा और डेकोरेटिव बना लेंगे। तो आज की डोनट्स की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएँ। और इस बार क्रिसमस पर डोनट्स अपने बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाएँ। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और वीडियो को लाइक भी करें। वीडियो को देखने के लिए thank you.